विधान परिशद नाखपुर संभाख सनातक निर्वाचन क्षेत्र के उम्मिद्वारों के लिए आज सुबा 8 बजे से मतदान करने मतदाता पहुँचे इसी क्रम में केंद्रिय मतरी दिन गड़करी मतदान बूत पर पहुँचे और अपने पसंदिदा उम्मिद्वार के पक्ष में मतदान भी किया विदान परिशद नाकपुर संभाख सनातक निर्वाचन क्षेत्र के छे जिलों में आज सुबए 8 बजे से वोटिंग की गई नाकपुर की अदी बात करें तो इस चुनाम में मुख्य रूप से महाविकास आगाडी के उम्मिद्वार अभी जित वन जारी और भाजपा के उम्मिद्वार संदीब जोशी के बीच कांटे की टकर होने की खबर से राजनितिक बाजार में चर्चाओ का दौर जारी है अपने सुरक्षा रक्षकों के बीच नितिन गड़करी अपने वाहन से उतर कर सिते मतदान बूत पर पहुँचे और उन्होंने अपने पसंदिदा उमिद्वार को मतदान किया में अपना मतदान कर रहे हैं इसी श्रिंकला में केमरिया मंतरी नितिन गड़करी भी आज यहां पर आए हुए है आप देख सकते हैं कि यह वही साखरे गुरी ती उच्चे परात्तमिक शारा है जहां पर यह मतदान केंदर है और इस बूत पर आकर वे अपना मतदान कर रह कि नितिन गड़करी ने एक भी शब नहीं बोलते हुए सीदे गाड़ी में चाह कर वहाँ से निकल पड़े तो इस प्रकार से केद्रे मतरी नितिन गड़करी इन्होंने अपना मतदान यहां पर करके वे निकल चुके है और मेडिया ने जब बात कर रहा है और भी लोग आ है या मतदान करेंगे हर उमिद्वार को अपने जीत पर भरोसा है घोड़ा मैदान नजदिक है तब पता चलेगे कि जीत किसकी होगी कामेरा परसर मुरू खाल के साथ संजय मुरे इंबी से मिज नाकपूर